के माइंड में सारी चीज़ें होनी चाहिए। अगर इसकी NIRF रैंकिंग की मैं बात करूं, प्राइवेट कॉलेजेस देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा बदनाम है, उनमें बच्चे वो प्रेफर नहीं करते। लेकिन hi what's up, this is Ayush Garg और आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं IIT BHUBANESWAR के बारे में। क्या पता आप इसमें जाने का प्लान कर रहे हों या फिर आप इसमें जा रहे हों, तो इसके बारे में छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी इंसाइट आपको पता होनी चाहिए। आपके माइंड में सारी चीज़ें होनी चाहिए, fee structure, hostel, mess, campus, सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। लोगों के ड्रीम होते हैं आईआईटी, तो उनके बारे में थोड़ा सा हम जान लें बहुत ही छोटी वीडियो के अंदर तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो चलो यार शुरू करते हैं। IIT BHUBANESWAR 2008 में एस्टैब्लिश करा गया था भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर। अगर इसकी NIRF रैंकिंग की मैं बात करूं तो वो 91 है, जो कि 2023 के अंदर ही निकली है, तो लेटेस्ट NIRF रैंकिंग है। बाकी आपको NIRF रैंकिंग को इतना कंसिडर नहीं करना चाहिए जब आप कॉलेज को चूज़ कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप कुछ प्राइवेट कॉलेजेस देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा बदनाम है, उनकी NIRF रैंकिंग बहुत ज़्यादा ऊपर है एज़ कंपेयर टू IITs भी, तो थोड़ा सा NIRF रैंकिंग को आप छोड़ सकते हैं। campus एरिया की बात करें तो 936 एकर्स का इसका campus एरिया है। बहुत ज़्यादा सुंदर, बहुत ज़्यादा हरा भरा इसका campus एरिया है। आपको सारी की सारी फैसिलिटीज़ इसके campus के अंदर मिल जाती हैं। जो नॉर्मल चीज़ होती है, हमारी ऑडिटोरियम हो जाती है, हमारी लाइब्रेरी हो जाती है काफ़ी अच्छे लेवल की, वो तो आपको यहाँ पे मिलती मिलती है। ऑब्वियसली बात है भाई आईआईटी है। आपको मोड ऑफ एडमिशन की बताऊँ तो आपको जेईई मेन एग्जाम को क्रैक करना होता है। क्रैक का मतलब है आपको एलिजिबल होना होता है जेईई एडवांस के लिए। जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल होने के लिए आपकी कैटेगरी पे डिपेंड करता है। अगर आप जनरल हैं तो आपका करीबन 89 टू 91 परसेंटाइल के आसपास तो कम से कम आपका जेईई मेन के अंदर आना चाहिए। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, बाकी आप S C, S T, O B C, वो सबकी अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेंज होता रहता है हमारा हर साल। बाकी ये है आप हमें जेईई मेन के अंदर अच्छे से पढ़ के जाएँ तो आप जेईई एडवांस के लिए ऑब्वियसली बात है आप क्वालिफाई करेंगे ही करेंगे। जब जेईई एडवांस का एग्जाम दे देंगे देन आफ्टर दैट आपको जोसा की काउंसलिंग के अंदर बैठना होगा। जोसा की काउंसलिंग एक फॉर्म होता है, उसके अंदर चॉइस फिलिंग लगानी होगी, उससे आप IIT BHUBANESWAR के अंदर एडमिशन ले सकते हो। कोर्सेज की बताऊं कि आपको यहाँ पे क्या क्या मिल जाएगा, तो आपको बीटेक और एमटेक, यहाँ पे आपको दो तरीके के अंडर ग्रेजुएशन, एक आपको बीटेक मिल गया और पोस्ट ग्रेजुएशन आपको एमटेक मिल गया। टोटल यहाँ पे सीट्स जो है 476 हैं, सीट्स 476 हैं। अगर यहाँ पे कट ऑफ की मैं बात करूं, आपको स्क्रीन पे, पूरी स्क्रीन पे आपको कट ऑफ दिख रही होंगी। बाकी बीटेक प्लस एमटेक प्रोग्राम भी यहाँ पे 5 इयर्स का, लेकिन मैक्सिमम बच्चे वो प्रेफर नहीं करते, लेकिन काफ़ी बच्चे प्रेफर कर भी लेते हैं जिनका आगे स्टडी करने का मन होता है। एक आईआईटी की लाइफ अलग होती है, ठीक है, तो जिनका मन करता है वो आगे स्टडी भी करते हैं, क्योंकि 2 साल नहीं लग रहे होते आपको अपनी, अपनी अगर एमटेक करनी है इसके बाद, तो आपको सिर्फ और सिर्फ 1 साल और एक्स्ट्रा अपना देना होता है यहाँ पे। तो उसकी रैंक्स भी वगैरह सारी की सारी आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। मेन तो जेईई मेन की अगर हम बात कर रहे हैं, जेईई मेन से जेईई एडवांस और इसके अंदर एडमिशन की बीटेक के लिए, तो वो सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी और आपको स्क्रीनशॉट भी दिख गए होंगे, आप उनको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सारे एक्चुअली में ना सारी इन्फॉर्मेशन आपको कई जगह अवेलेबल मिल जाएगी, लेकिन बच्चों को काफ़ी दिक्कत रहती है कि एक ही जगह पे सब मिल जाए, तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें ले आया हूँ। fee structure की बात करें तो one lakh fifteen thousand seven hundred ninety per year की यहाँ पे फीस रहती है, और अगर आप यहाँ पे हॉस्टल वगैरह भी लेते हैं तो हॉस्टल की फीस कुछ हमारी 33,500 रहती है एक साल के लिए। placements की बात करें तो 44 लाख यहाँ का हाईएस्ट पैकेज था। सारी चीज़ें हम ऑन campus की बात कर रहे हैं। और अगर मैं एवरेज पैकेज की बात करूँ तो हमारा 18.95 लगभग 19 लाख यहाँ का एवरेज पैकेज था। मीडियन पैकेज की बात करें तो 15 लाख था।
और अगर C S C computer science engineering के एवरेज पैकेज की बात करूँ तो वो 22 लाख था। ये सब सी टी सी है। टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो Aira, Matrix, Amazon, Flipkart, Caterpillar, GAIL, Google etcetera, ये सारी की सारी कंपनीज जो हैं, गेल भेल जो हैं तो फिर भी गवर्नमेंट रिलेटेड हो जाती हैं, ठीक है। ये भी आती हैं IIT BHUBANESWAR में, मतलब ये भी गया वो आई आई टी यार, वहाँ पे आती हैं कंपनियाँ। अगर अच्छी बात करें तो placements बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, प्रोस की बात कर रहा हूँ मैं, placements बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, campus बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, research अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहती हैं, तो अगर आप अपने करियर में research की साइड देख रहे हैं तो एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है और होगा। और बाकी यहाँ की सबसे मेन अच्छी बात है, वो अच्छी भी है बुरी भी है, लेकिन मैक्सिमम लोगों को अच्छी लगेगी, गर्ल्स और बॉयज़ आपस में एक दूसरे के hostels में जा सकते हैं मिलने के लिए। अगर मैं यहाँ पे कॉन्स की बात करूँ कि यहाँ पे क्या चीज़ अच्छी नहीं है, तो वो है यहाँ का infrastructure डेवलपमेंट में है, तो आपको थोड़ा सा campus को एक्सेस करने में दिक्कत हो सकती है। वैसे कोई कॉन नहीं है ये, ठीक है, कोई गलत चीज़ नहीं है, लेकिन campus अभी थोड़ा बहुत अभी बन रहा है, 2008 में ही एस्टैब्लिश हुआ है ना, उसके बाद में धीरे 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 नई नई चीज़ें बन रही हैं जो जो प्लान थी, ठीक है। अभी तो करीबन हमारा 20 साल भी नहीं हुआ है, तो उस हिसाब से चीज़ें चल रही हैं, तो थोड़ा बहुत डेवलपमेंट चल रहा है, लेकिन वो कोई इतना इशू नहीं करेगा। campus ही इतना बड़ा है, 900 एकड़ से ऊपर का campus है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। campus में सारी की सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। बाकी कोई भी दिक्कत लगे तो आप comment सेक्शन में आके बात कर सकते हैं। Bye bye.